नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जी एम सी न्यूज़ में और हमारे साथ है जगजीत चंद जी जो यहाँ यू एस नगर के ए एस पी हैं। Sir Akash Desai.
Thank you Akash.
Yes so sir, मेरा आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि जो हमारे सी पी यू आई है, एक नई पेट्रोलिंग यूनिट हमारे kashipur शहर में और लगभग लगभग आधे Uttrakhand में, ये कैसे काम कर रही है और ये जनरल पुलिस से कैसे अलग है?
आकाश, मैं बताना चाहूँगा सी पी यू जो है हमारी एक स्पेशलाइज्ड यूनिट है पुलिस की, जिसको कि ट्रैफिक एनफोर्समेंट के लिए बनाया गया है। हमारे पास पुलिस में अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसमें ट्रैफिक को रेगुलेट करने के लिए ट्रैफिक पुलिस, थाना पुलिस, इसके अलावा आर्म पुलिस भी होती है। लेकिन ये concept something new and it is being taken from the abroad. हमारे जो पुराने डी जी पी थे सिद्धू साहब, वो इस कॉन्सेप्ट को लेके आए हैं। आ, ये पूरी तरह से ट्रैफिक रूल्स के एनफोर्समेंट के लिए बनी है। सी पी यू को जैसा आपने देखा होगा, ये ब्लू ड्रेस में है, इसको बाकी पुलिस कर्मियों से अलग एक पहचान दी गई है। इनकी जो ड्यूटियां हैं वो शिफ्ट्स में होती हैं, इनको प्रॉपरली इक्विप्ड किया गया है। इनके पास यूनिफॉर्म के अलावा कैमरे होते हैं जो बॉडी वन कैमरे हैं, साथ में पिस्टल्स होती हैं, बाइक्स हैं और इसके अलावा एक बोलेरो कार भी इनको दी गई है। इस समय kashipur में हमारे पास पांच हॉक टीम्स हैं, जिसमें कि दो, एक सब इंस्पेक्टर, एक कांस्टेबल, एक हॉक पे रहते हैं। उनका मुख्य काम जो ट्रैफिक रूल्स वायलेट कर रहे हैं उनका चालान करना होता है। kashipur शहर में आप देखेंगे ट्रिपल राइडिंग्स, बिना हेलमेट के या बिना सीट बेल्ट के लोग काफ़ी चलते हैं, जिसके कारण काफ़ी एक्सीडेंट्स पाए गए हैं। इन सभी पे रोकथाम के लिए सी पी यू काम कर रही है।
तो सर, ये जनरल पुलिस जो है उससे अलग कैसे, मीन्स लाइक जो जनरल पुलिस है और सी पी यू, इन दोनों के अंदर क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती
आ, मैं ये कहना चाहूँगा ये एक पुलिस का ही एक पार्ट है, लेकिन जैसे पहले ही बताया गया कि ये स्पेशलाइज्ड यूनिट है और केवल और केवल ये ट्रैफिक रूल्स वायलेटर्स को ही पकड़ते हैं। जबकि जनरल पुलिस जो हमारी थाना और चौकी की पुलिस है, उनके पास नंबर ऑफ वर्क्स होते हैं, जिसमें कि उनको लॉ एंड ऑर्डर के काम देखने होते हैं, उनको क्राइम डिटेक्शन करना होता है, उनको वी I P duty करनी होती है। इस ढंग से अगर हम इनको कंपेयर करें तो जो सी पी यू है वो केवल और केवल ट्रैफिक एनफोर्समेंट रूल्स को फॉलो करती है।
है? जैसे कभी कोई एफ आई आर करता है तो उसके बाद पुलिस का क्या प्रोसीजर रहता है? क्योंकि काफ़ी मैंने देखा है आसपास कुछ होता है तो लोग बोलते हैं हमने एफ आई आर कर दिया और अभी तक कुछ हुआ नहीं, तो प्रोसीजर उसके आगे क्या क्या होते हैं?
जैसे ही थाने में कोई कंप्लेंट मिलती है, कोई व्यक्ति आया और उसकी कोई शिकायत है या कोई क्राइम हुआ है, तो थाने पे एफ आई आर दर्ज की जाती है, जिसको कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं।
एफ I R कायम होने के तुरंत बाद ही ये इन्वेस्टिगेशन के लिए एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को दी जाती है। इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर एक सब इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी होते हैं। उस अधिकारी का या उस आईओ का जो मेन टास्क है वो उस पर्टिकुलर केस में एविडेंस कलेक्ट करना होता है। वो साइट इंस्पेक्शन करता है, ओरल एविडेंस हो, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हो या अन्य तरह के एविडेंस हैं, इनको कलेक्ट करने के बाद उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो कोर्ट के लिए होती है। इन सब को कलेक्ट करने के बाद वो डिसाइड करता है कि उस केस में कोई क्राइम हुआ है तो वो चार्जशीट फाइल करेगा कल्प्रिट्स के खिलाफ, और यदि उसमें कोई एविडेंस नहीं पाए गए तो क्लोजर रिपोर्ट लगती है, वो भी कोर्ट में जमा होती है।
अच्छा, से हमारे पास काफ़ी सारे रिलीजियस रैलीज होती हैं, लोगों की रैलीज होती हैं, और जो हमारे मुहर्रम के टाइम पे निकलती है, हमारे राम बारात निकलती है, उसमें आपको कैसे कैसे चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं ट्रैफिक को लेके और उनकी सिक्योरिटी के लिए कुछ बीच में वो ना हो मिसहैपनिंग?
kashipur जैसे शहर में अगर आप देखें, पिछले कुछ सालों में ये जितनी भी रिलीजियस प्रोसेशन है, जितने भी रैलीज हैं, इनकी संख्या बढ़ी है। एक तो आबादी भी बढ़ी है, हमारे पास रोड जो है पहले के बराबर ही हैं, लेकिन इनमें भाग लेने वालों की संख्या बढ़ गई है और हर साल नए नए प्रोसेशन सामने आ रहे हैं। तो पुलिस के लिए एक चैलेंज है। जनरली जब इस ढंग की रैलीज और इस ढंग के कार्यक्रम होते हैं तो पुलिस उसकी एक रूपरेखा तैयार करती है, उनके आयोजकों से बात करती है और उसके बाद अपने जो फोर्स का एक असेसमेंट करती है कि हमें इसमें कितना फोर्स लगाना है, कहाँ पे ट्रैफिक डाइवर्ट करने हैं और उसमें किस तरह के अधिकारियों की ड्यूटियाँ लगानी है। यदि महिलाएं उसमें ज़्यादा हैं तो महिला पुलिसकर्मियों की ड्यूटियाँ उसमें लगाई जाएंगी। यदि उसमें कुछ लॉ एंड ऑर्डर होने की प्रॉब्लम हुई तो उसमें हमारी जो अन्य स्क्वाड्स हैं, चाहे माउंटेड पुलिस हैं, चाहे वो जो स्पेशलाइज्ड गन लेके चलते हैं, उनकी चीज़ें देखते हैं। तो कुल मिला के इसको पहले प्लान कर लिया जाता है और प्लान करने के बाद फिर इसको सही ढंग से एग्जीक्यूट करते हैं। उसमें अधिकारियों की स्पेशल ड्यूटी होती है कि वो देखें कि जो प्रदर्शन, जो रिलीजियस रैली है वो अपने निश्चित मार्ग से ही निकले और पब्लिक की सुविधा का उसमें ध्यान रखा जाता है कि पब्लिक को कम से कम उसमें असुविधा का सामना करना पड़े।
तो जनता है वो कितना हद तक कोऑपरेट करती है ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं?
आकाश, ये एक बड़ा टिपिकल सवाल है और मैं ये कहना चाहूँगा इसमें कि हमारे अन्य भारतीयों की तरह जो माइंडसेट है जनता का, वो kashipur की जनता का भी वैसा ही है। जब ट्रैफिक रूल्स हों या कोई भी रूल्स हैं, उनको फॉलो करने की बात आती है तो हमारी कथनी और करनी में फ़र्क होता है।
आ, अगर हम सड़क पर चल के देखें, आ, किसी रेलवे क्रॉसिंग पर अगर आप देखें, एक एग्जांपल हम लें कि जनता कितना कोऑपरेट करती है, तो आप जब क्रॉसिंग पे देखेंगे तो जिस लेन में लोगों को नहीं रहना होता, बाइकर्स को या फोर व्हीलर्स को, उसमें भी चले आते हैं। लेकिन जब उनको बात आएगी पुलिस की तो कहेंगे कि पुलिस वाले नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ है कि पब्लिक में भी इस चीज़ की बात सामने आनी चाहिए कि वो भी खुद इस चीज़ को फॉलो करें। ये माइंडसेट चेंज करना बहुत ज़रूरी है।
सर सही बात है, जनता जब तक कोऑपरेट नहीं करेगी तब तक आप भी कैसे हैंडल कर पाएंगे। सर मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि पहले के मुताबिक आज जब आपका कार्यकाल चल रहा है यूएस नगर में, आपको क्या क्या डिफरेंस दिखते हैं क्राइम रेट और ये सब रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करने में?
लगभग आठ नौ साल पहले मैं यहाँ पर एज ए सर्कल ऑफिसर काम किया हूँ और आठ नौ साल बाद जब मैं वापस इस जगह पे आया, काफ़ी चेंजेस आ गए हैं। काफ़ी kashipur में काफ़ी डेवलपमेंट्स हो गए हैं। यहाँ पर आई I AIIMS और कई सारी इंडस्ट्रीज और आई हैं, लेकिन साथ में ही इस इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के साथ हमें जो वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक है वो बढ़ गया है। हमारी जो सड़कें थी वो उतनी की उतनी ही है, जब सड़क पे तो बहुत ज़्यादा वाहन हो गए हैं। कई सारे चैलेंजेस हैं, ट्रक crime का रेट बढ़ा है, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि जो पिछले एक साल में हम लोगों ने यहाँ पे हमारी टीम ने जो काम किया है वो बहुत ही सेटिस्फाइंग रहा। <clears throat> हमें जितने हीनियस क्राइम्स हैं वो सभी वर्कआउट हुए हैं। हमें जो ट्रैफिक एनफोर्समेंट के लिए जो स्टेप्स उठाने थे उसमें हमने कामयाबी हासिल की, यद्यपि इसमें करना बहुत ज़्यादा और बाकी है। साथ में ही जो यहाँ पर kashipur में स्पेशली एक्सटॉर्शन के मामले आते थे पहले, वो लगभग पूरी तरह से खात्मा हो गए हैं। कुछ गैंग यहाँ पे थे, कुछ इस तरह के क्रिमिनल थे जो लोगों को धमका कर वसूली किया करते थे, उन पे पाबंदी लगी है।
जैसे हम देख पा रहे हैं अपने आसपास के इलाके में काफ़ी लोग ड्रग्स के एडिक्ट हैं, और इस अगर आपको ऐसा कोई केस मिलता है तो आपका क्या प्रोसीजर रहता है? मीन्स लाइक जैसे छोटे छोटे बच्चे होते हैं, आजकल सभी के बच्चे होते हैं, उनका बच्चा नशा कर रहा है, तो आपके पास कोई ऐसा केस आता है कि एक टीनेजर है वो करता पकड़ा गया, तो आप कैसे उसको प्रक्रिया करते हैं?
आकाश, ड्रग्स हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। ये केवल kashipur में ही ये चैलेंज नहीं है, ये अब पूरे स्टेट में ही बहुत बुरी तरह से पांव पसार चुका है। और अगर मैं अपने शहर की बात करूं तो इस जगह पे हमें रोज़ाना ऐसे नंबर ऑफ केसेस मिलते हैं जहां पर ड्रग पैडलर्स को या तो हम बुक कर रहे हैं या फिर ऐसे किशोर हमें मिल रहे हैं जिनको हम थाने में लेकर आते हैं, वो नाबालिग होते हैं तो उनकी काउंसलिंग की जाती है। जनरली यदि हमें कोई बच्चा ड्रग्स लेते हुए मिला और वो नाबालिग है, बालिगों को तो हम सीधे बुक करके भेजते हैं, लेकिन जो नाबालिग बच्चे हैं या स्कूल पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके पेरेंट्स को थाने पे बुलाया जाता है, उनकी काउंसलिंग की जाती है और यह पता लगाने की कोशिश की जाती है कि आखिर इनको ये ड्रग्स कौन सप्लाई कर रहे हैं। और उसके बाद फिर हमारी टीम काम करती है। हम ड्रग बेचने वालों की तह तक जाते हैं और कोशिश करते हैं कि उनको हम गिरफ्तार करके जेल भेजें। साथ में ही हमने सोशल आउटरीच अपने किए हैं। हम स्कूलों और कॉलेजेस में गए हैं, बच्चों से मिले हैं और ड्रग्स के बारे में हमने एक अभियान छेड़ा हुआ है। पिछले एक साल में हम लगभग पचास लोगों को जेल भेज चुके हैं जो ड्रग पेडलर्स हैं।
जी सर, ये तो हम देख सकते हैं। और सर आगे आ, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आगे क्या फ्यूचर प्लानिंग है आपकी? आ, जो बढ़ती, जैसे हम देख रहे हैं जनसंख्या बढ़ रही है तो ऑफकोर्स crime भी बढ़ेगा, तो आपकी आगे क्या प्लानिंग है, कैसे आप इन सब चीज़ों को टैकल करने वाले हैं?
क्राइम्स पे तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारी टीम अच्छा काम कर रही है और हमारे पास सेट ऑफ प्रोसीजर्स हैं जिसको हम फॉलो करते हैं क्रिमिनल्स को एप्रीहेंड करने के लिए। हमारे पास जो क्रिमिनल्स की पुरानी लिस्ट है उनको हम लगातार अपडेट करते रहते हैं, उनका सत्यापन करते रहते हैं और उनको देखते हैं कि इस समय जो पुराने क्रिमिनल्स हैं वो कहाँ हैं, तो लगातार उन पर निगरानी है। crime फ्रंट पे हमारी ये आ, कोशिश रहती है कि हम जैसे ही कोई crime हो उसको जल्दी से वर्कआउट कर लें, वो लोगों को रिलीफ भी मिले। हमारी जो चैलेंजेस इस समय हैं वो ट्रैफिक को लेकर है और ये चैलेंज केवल पुलिस इसको आ, सही नहीं कर सकती है। मैं आपको बताना चाहूँगा आकाश, kashipur कस्बे में जो रेलवे फाटक है वो पांच जगह पे क्रॉस सेक्शन है उनके, और आ, इन जगहों पे अक्सर जाम की स्थिति होती है। kashipur की जो पब्लिक है जाम से जूझ रही है। इसके लिए पुलिस के अलावा अन्य एजेंसियों के सहयोग की ज़रूरत भी है। मेरे ख्याल से अगर जब ओवर ब्रिज बनना शुरू हो जाएंगे तो इस समस्या का समाधान होगा। हम मैन मैनेजमेंट लेवल पे जो कोशिश कर सकते हैं उसके लिए चाहे ट्रैफिक के पुलिस हो, थाने चौकी के जो लोग हैं या सीपीओ के लॉन्चिंग हो। मैंने पिछले साल पचास होमगार्ड्स इसी काम के लिए मांगे थे जो हमें मिल चुके हैं। तो इन ये चैलेंजेस हैं जिन पे काम करना अभी बाकी है और हम ड्रग्स पे भी लगातार काम करेंगे क्योंकि ये चैलेंज भी आगे आने वाले समय पे काफ़ी बड़ा होगा।
जी सर, कि आप लोग काम करते हैं, शिफ्ट्स में काम करते हैं, लेकिन आप फ्री कब होते हैं अपनी फैमिली के लिए? क्योंकि अक्सर मैंने देखा है होली जब आती है तो सब लोग एक दिन होली मनाने होते हैं और आप लोग सिक्योरिटी में लगे होते हैं और अगले दिन फिर आप अ, एक साथ अ, थाने में या कहीं और होली मनाते हैं। तो कैसा आपको फीलिंग आती है ये सब देख के पर्सनल लाइफ में आपकी?
आकाश, ये हमारे जॉब का एक नेगेटिव एस्पेक्ट है और ये पार्ट एंड पार्सल है, हम अब बाद में इसमें यूज्ड हो जाते हैं। यदि त्योहारों के समय पे और जिस समय पब्लिक फंक्शंस होते हैं उस समय हम अपनी छुट्टियां मनाने लगे तो वो चीज़ें सकुशलतापूर्वक संपन्न नहीं हो पाएंगी। इसके लिए हम लोगों ने एक नए तरीके ईजाद किए हैं कि जैसे होली के दिन है तो हम लोग ड्यूटी पे रहते हैं, अगले दिन हम लोग अपने कैंपस में जितने पुलिस वाले हैं वो होली मना लेते हैं। इसी ढंग से कुछ त्यौहार होते हैं, हम उस दिन ड्यूटी करने के बाद फिर अपने आपस में परिवार मिल लेते हैं। तो इस ढंग से कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट हम लोग करते हैं। लेकिन चूंकि अब आप यूनिफॉर्म सर्विसेज में हैं तो आपकी जिम्मेदारियां हैं। हम कभी ये नहीं कह सकते हैं कि हमें छुट्टी के समय में या त्यौहार के समय पे छुट्टियां चाहिए, क्योंकि यदि हम छुट्टी पे रहेंगे तो फिर बाकी लोग अपना त्यौहार नहीं मना पाएंगे। इसी कारण से हम लोग के विभागों में छुट्टियों पे पाबंदी होती है। वेल, जितने इस इंस्टीट्यूट के विद्यार्थी हैं, मैं सभी को ये अनुरोध भी करना चाहूँगा और सभी को ये सलाह भी देना चाहूँगा कि यूनिफॉर्म फोर्सेस जिस ढंग से बाहर से दिखाई देती हैं, एक्चुअल में जो मीडिया परसेप्शन उनका है वो उस ढंग से है नहीं। मेरा भी इस जॉब में आने से पहले इस ढंग का परसेप्शन था कि यूनिफॉर्म फोर्सेज वाले, स्पेशली पुलिस वाले, बहुत ख़राब होते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जब आप इस सर्विसेज में आते हैं तो आपके पास ऐसे टूल्स आपके पास हैं कि आप जो पीड़ित लोग हैं, जो ज़रूरतमंद हैं, उनकी आप इमीडिएट मदद कर सकते हैं। आप चाहे थाने पे हैं, चौकी पे हैं या किसी ऑफिस में अधिकारी हैं, तो वहाँ पे आप तुरंत मदद कर सकते हैं। ये और किसी डिपार्टमेंट में या किसी और सर्विस में नहीं है। और ultimately end the end of the day अगर आपने कोई अच्छा काम किया तो आपके लिए ये बहुत ही सेटिस्फाइंग होगा और आपको बड़ी अच्छी नींद आएगी। मैं सभी से ये कहना चाहूँगा कि ज़रूर आप यूनिफॉर्म फोर्सेज को ज्वाइन करें। इसके लिए अलग अलग लेवल पे एंट्री लेवल हैं। स्टेट सर्विसेज में आप जा सकते हैं ग्रेजुएशन के बाद, हमारे सब इंस्पेक्टर्स हैं, उस लेवल पे एंट्री है और जहाँ से आप थाना पुलिस में एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद स्टेट लेवल पे आपको डिप्टी एस पीज में एंट्री होती हैं। और यदि आप ऑल इंडिया सर्विसेज में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं I P S के लिए, तो यू पी एस सी हर साल कंडक्ट करती है एग्ज़ाम। आपको नंबर ऑफ जो है साइट्स अवेलेबल हैं जिस पे इसकी सूचना, जिसकी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी। और मैं सभी से एक बार ज़रूर कहूँगा कि आप ज़रूर किसी पुलिस वाले से पर्सनली मिलें, तब आपको ये चीज़ पता चलेगी कि उस जॉब में क्या सेवा के भाव है, उसमें क्या ग्लैमर है और उसके क्या फ़ायदे हैं।
सर धन्यवाद आपका बहुत बहुत। हमारी जनता ज़रूर इससे जागरूक होगी और आप लोगों की वजह से हम सेफ घर पे फील करते हैं।
Thank you आकाश, आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद।